Welcome back friends. बंधुओं, इस वीडियो में हम लोग UPSC CSAT 2021 के मैथ का क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए बंधुओं, ये क्वेश्चन है आपका। क्या कहता है question? A person X from a place A, एक व्यक्ति X ए स्थान से, and another person Y from a place B, और दूसरा व्यक्ति Y B स्थान से, set out at the same time to walk towards each other, एक ही समय में एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं। The places are separated by a distance of 15 kilometre, इन दोनों जगहों के बीच में 15 किलोमीटर की दूरी है। X walks with a uniform speed of 1.5 kilometre per hour, X 1.5 kilometre प्रति घंटा के एक समान चाल से चलता है। And Y walks with a uniform speed of 1 kilometre per hour in the first hour, और Y पहले घंटा में 1 किलोमीटर प्रति घंटा के एक समान चाल से चलता है। With a uniform speed of 1.25 kilometre per hour in the second hour, दूसरे घंटा में 1.25 किलोमीटर प्रति घंटा के एक समान चाल से चलता है। And with a uniform speed of 1.5 kilometre per hour in the third hour, और तीसरे घंटा में 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा के एक समान चाल से चलता है। एंड सो ऑन, और इसी प्रकार से आगे भी चलना जारी रखता है। Which of the following is और are correct, निम्नलिखित में से कौन सही है? यहाँ दो स्टेटमेंट दिया गया है आपको। पहला स्टेटमेंट है they take 5 hours to meet, वे लोग एक दूसरे से मिलने में 5 घंटा का समय लेंगे, या दोनों को एक दूसरे से मिलने में 5 घंटा का समय लगेगा। दूसरा स्टेटमेंट है आपका they meet they meet midway between A and B, वे दोनों ए और बी दोनों स्थान के बीचों बीच में मिलेंगे। Select the correct answer using the code given below, नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चयन करें। Option A 1 only, option B 2 only, option C both 1 and 2, option D neither 1 nor 2। देखिए बंधुओं, कैसे इस क्वेश्चन को बनाएंगे। क्या क्वेश्चन कहता है? A person X from a place A, देखिए ए प्लेस पर ए प्लेस पर X पर्सन है and another person Y from a place B, और बी प्लेस पर Y person है। ये दोनों व्यक्ति बंधुओं कह रहा है कि set out at the same time to walk to walk towards each other. ये दोनों व्यक्ति एक ही समय में एक दूसरे की ओर चलना शुरू करते हैं, यानी कि X Y की ओर चलना शुरू करता है और Y X की ओर चलना शुरू करता है। The places are separate the places are separated by a distance of 15 kilometre. देखिए इन दोनों जगहों के बीच में 15 किलोमीटर की दूरी है। ए और बी के बीच में कितना की दूरी है? 15 किलोमीटर की दूरी है। आगे क्वेश्चन करता है X walks with a uniform speed of 1.5 kilometre per hour. X का स्पीड कितना है बंधुओं? X का स्पीड है 1.5 किलोमीटर पर आवर। X जो है 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा के एक समान चाल से चलता है। X का स्पीड कितना हो गया? 1.5 किलोमीटर पर आवर। आगे क्वेश्चन करता है and Y walks with a uniform speed of 1 kilometre per hour in the first hour with a uniform speed of 1.25 kilometre per hour in the second hour and with a uniform speed of 1.5 kilometre per hour in the third hour and so on. देखिए Y का स्पीड कांस्टेंट नहीं है बंधुओं, Y का स्पीड प्रत्येक घंटा में 0.25 किलोमीटर बढ़ जा रहा है। देखिए पहले घंटा में कितना है? 1 किलोमीटर पर आवर, दूसरा घंटा में कितना हो जा रहा है? 1.25 किलोमीटर पर आवर। देखिए 0.25 किलोमीटर पर आवर बढ़ गया। और तीसरे घंटा में कितना हो जा रहा है? 1.5 किलोमीटर पर आवर। इसी तरीके से चौथा घंटा में बढ़ के कितना हो जाएगा? 1.75 किलोमीटर पर आवर। इसी तरीके से पांचवा घंटा में इसका स्पीड क्या हो जाएगा? 2 किलोमीटर पर टू किलोमीटर पर आवर। तो देखिए बंधुओं, हम लोग पहला स्टेटमेंट को चेक करते हैं। पहला स्टेटमेंट क्या है? कहता है they take five hours to meet. हम लोग चेक करते हैं कि दोनों एक दूसरे से पाँच घंटा में मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो बंधुओं हम लोग निकाल देते हैं कि x जो है पाँच घंटा में कितना दूरी तय करेगा। तो दूरी निकालने का क्या फॉर्मूला होता है? स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड कितना है x का? 1.5 किलोमीटर पर आवर। तो निकाल देते हैं ये पाँच घंटा में कितना दूरी तय करेगा x, ये करेगा five into one point five, five into one point five आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? 7.5 किलोमीटर, 7.5 किलोमीटर। तो बंधुओं x जो है आपका 5 आवर्स में 7.5 किलोमीटर चलता है। अब हम लोग निकाल देते हैं कि y जो है पाँच घंटा में कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है। तो देखिए y जो है बंधुओं पहले घंटा में एक किलोमीटर का दूरी करे, तय करेगा, Y पहले घंटा में कितना दूरी तय करेगा बंधुओं? पहले घंटा में एक किलोमीटर का दूरी तय करेगा, क्योंकि पहले घंटा में इसका स्पीड है एक किलोमीटर पर आवर, एक किलोमीटर प्रति घंटा। एक किलोमीटर प्रति घंटा के एक समान चाल से पहले घंटा में चलेगा तो पहले घंटा में एक किलोमीटर का दूरी तय करेगा। दूसरे घंटा में ये कितना दूरी तय करेगा? दूसरे घंटा में इसका स्पीड हो जाता है एक दशमलव दो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, तो दूसरे घंटा में एक दशमलव दो पाँच किलोमीटर का दूरी तय करेगा। तीसरे घंटा में ये कितना दूरी तय तय करेगा? तीसरे घंटा में इसका स्पीड हो जाता है एक दशमलव पाँच किलोमीटर पर आवर, तो तीसरे घंटा में ये एक दशमलव पाँच किलोमीटर का दूरी तय करेगा। चौथे घंटा में ये कितना दूरी तय करेगा बंधुओं? तो चौथा घंटा में स्पीड इसका फिर बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा इसका स्पीड? एक दशमलव सात पाँच किलोमीटर। तो ये चौथे घंटा में एक दशमलव सात पाँच किलोमीटर का दूरी तय करेगा। पांचवें घंटा में ये कितना दूरी तय करेगा? तो पांचवें घंटा में इसका स्पीड कितना है? पांचवें घंटा में इसका स्पीड हो जाएगा 1.75 से बढ़ करके 2 किलोमीटर पर आवर। तो ये पांचवें घंटा में 2 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। अब हम लोग क्या करते हैं बंधुओं, इन सभी दूरियों को जोड़ देते हैं, ऐड कर देते हैं। One plus one point two five plus plus plus, देखिए one, one point two five, one point five, one point seven five और टू, ये जितना जो दूरी है एक kilometre, one point two five kilometre, one point five kilometre, one point seven five kilometre, two kilometre, इन सभी दूरियों को हम लोग ऐड कर देंगे तो y के द्वारा पाँच घंटा में जो दूरी तय किया जाएगा वो आपको प्राप्त हो जाएगा। तो देखिए आप ऐड कीजिए कितना हो रहा है, 1.25 और 1.75 ये टू एक थ्री हो जाएगा, three three two five one six seven seven point five. देखिए y भी बंधुओं फाइव आवर में सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर रहा है और x भी पाँच घंटा में फाइव आवर्स में कितना डिस्टेंस कवर करता है, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर का। तो दोनों बंधुओं पाँच घंटा में बराबर डिस्टेंस कवर कर रहा है, कितना, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर का, और दोनों एक ही समय में एक दूसरे की ओर चलता है और दोनों जिस स्थान पर है, आप देखिए X ए स्थान पर है और Y बी स्थान पर है, इन दोनों स्थानों के बीच की दूरी कितना है, पंद्रह किलोमीटर है। तो ये दोनों पाँच घंटा में एक दूसरे से मिल जाएगा। कैसे मिलेगा बंधुओं? क्योंकि X जो है A से सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चलेगा और Y जो है B से सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चलेगा और दोनों के बीच में दूरी कितना है, फिफ्टीन किलोमीटर का। तो दोनों पाँच घंटा में एक दूसरे से मिल जाएगा।
तो हमारा पहला स्टेटमेंट सही हो जाता है बंधुओं। अब देखिए दूसरा स्टेटमेंट सही है या नहीं, इसको आप चेक कीजिए। दूसरा स्टेटमेंट क्या है, they meet midway between A and B. दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि वे लोग ए और बी दोनों स्थान के बीचों बीच में मिलेंगे। ये देखिए ये सही है या गलत है। देखिए बंधुओं, चूंकि पाँच घंटा में X जो है साढ़े सात किलोमीटर चलता है Y की ओर, और पाँच घंटा में Y भी जो है X की ओर साढ़े सात घंटा में चलता है, साढ़े सात किलोमीटर चलता है, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चलता है। देखिए ये भी जो है X जो है सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चला और Y जो है आपका सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चला, दोनों कहाँ मिला, यहाँ मिल गया। तो अब देखिए ये मिडिल पॉइंट है या नहीं, क्योंकि दोनों के बीच में फिफ्टीन किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो फिफ्टीन का हाफ कितना हो जाएगा, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर। तो जो ये सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर होगा तो ये ए और बी का मिडिल पॉइंट होगा। ए और बी के बीच में जो डिस्टेंस है उसका मिडिल पॉइंट कहाँ पड़ेगा, ये सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर पर पड़ेगा। तो ये देखिए ये बिल्कुल ए और बी का जो दूरी है उसके बीचों बीच में मिल रहा है। कहाँ मिल रहा है, यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर पर, सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर पर, चाहे ए की ओर से देखिए या बी की ओर से देखिए, दोनों ओर से दोनों तो बराबर डिस्टेंस कवर कर रहा है। पाँच घंटा में X भी सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चलता है और Y भी आपका सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर चलता है, तो ये बीचों बीच में मिल जाएगा, मिडवे में मिल जा रहा है। तो यानी कि सेकेंड स्टेटमेंट भी सही है। तो इस ये दोनों स्टेटमेंट फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है। तो इसका आंसर कौन सा ऑप्शन होगा बंधुओं, तो इसका आंसर हो जाएगा option C, both one and two, both statements are correct, one and two both statements. Thank you.